So hello friends, मेरा नाम है Vipul and welcome in my YouTube channel. तो गाइस यार, अगर आपके फ़ोन में, आपके Realme 7i में अगर स्लो चार्जिंग इशू आती है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। गाइस आपको कभी कभी ऐसा होता है कि आपके फ़ोन में कि आपका फ़ोन जो है मतलब फास्ट चार्जिंग करता है, बट कभी कभी ऐसा होता है काफ़ी स्लो चार्ज करने लगता है। तो इसका रीज़न क्या है और इसका सोल्यूशन क्या है, वीडियो में दोनों ही बारे में मैंने बताया है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करना यार। इस वीडियो का लाइक हम 200 रख रहे हैं, जल्दी से इसको पूरा कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यार, आपको जब भी मतलब ऐसा लगता है कि आपका जो फ़ोन है वो स्लो चार्ज कर रहा है तो उसके पीछे एक रीज़न है। रीज़न ये है गाइस, आप मतलब कुछ गलतियाँ करते हैं या कुछ आप में फ़ोन की चेकिंग्स नहीं करते हैं, इसीलिए प्रॉब्लम होता है। तो चलिए इसका मैं सोल्यूशन बताता हूँ कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और ये जो स्लो चार्जिंग इशू है Realme 7i में, इसको आप 100% सही कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। गाइस वीडियो में आपको 4 ट्रिक्स बताऊंगा। चारों काफ़ी अच्छे ट्रिक्स हैं और काफ़ी मतलब अच्छे ट्रिक्स हैं जिनको आप यूज़ करेंगे तो आपका फ़ोन में स्लो चार्जिंग इशू नहीं आएगा। तो पहला ट्रिक ये है गाइस, आप अपने फ़ोन के एडाप्टर और चार्जर को एक बार चेक करेंगे कि आपका मतलब एडाप्टर और जो चार्जर केबल है वो आपका ओरिजिनल है या नहीं। बाई चांस अगर गलती से चेंज हो जाता है तो आपका ये इशू देखने को मिल सकता है। और दूसरा ट्रिक ये है गाइस, आपको ये भी चेक कर लेना है कि आपका फ़ोन एडाप्टर और डाटा केबल डैमेज तो नहीं हुआ है कहीं पे। अगर कहीं पे फोल्ड हुआ होगा या कहीं पे मतलब ब्रेक हुआ होगा तो भी ये प्रॉब्लम आएगी। तो आपको ये फर्स्ट दो नॉर्मल ट्रिक्स थे, अब मैं आपको प्रो ट्रिक्स बताऊंगा। फर्स्ट दो नॉर्मल ट्रिक्स थे, उनको आपको ज़रूर देख लेना है। ये आप देखते नहीं, गलती से अगर हो जाता है तो ये आपको स्लो चार्जिंग इशू देखने को मिलता है। नेक्स्ट ट्रिक ये है गाइस, अगर आपका फ़ोन मतलब अगर आप फ़ोन को आप धूप में से चला कर आ रहे हैं या इसी फ़ोन को आप काफ़ी हैवी गेमिंग कर कर आ रहे हैं, तब भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। मैंने Realme पे फीडबैक भेजा था तो वहाँ से मुझे रिप्लाई मिला, अगर फ़ोन 45 डिग्री के ऊपर रहेगा तो आपका जो फ़ोन है स्लो चार्ज करेगा। तो आपको करना क्या है, अगर आप धूप में से फ़ोन को चार्ज लगाते हैं या आप खूब गेमिंग कर कर आते हैं, बहुत चला कर फ़ोन को आते हैं, तो आपको चार्जिंग नहीं लगाना है। ऐसे पे आप चार्जिंग लगाएंगे तो आपको स्लो चार्जिंग देखने को मिलेगा। तो इसका सोल्यूशन ये है गाइस, आप फ़ोन को जब भी यूज़ किया कीजिए धूप में यूज़ ना करा करें, और अगर बहुत ज़्यादा गेमिंग किए हैं या बहुत चला चुके हैं तो इसको चार्जिंग ना लगाएँ। ना लगाएंगे तो आपका फ़ोन कुछ देर बाद कूल हो जाएगा, फिर आपका फ़ोन लगाएंगे तो आप जैसे मतलब चार्ज होता है वैसे आपका चार्ज होने लगेगा। तो इसको आपको ज़रूर ध्यान देना है। काफ़ी अच्छी ट्रिक है और काफ़ी जीनियन ट्रिक है, इसको आपको ज़रूर अप्लाई करना है। नेक्स्ट एंड लास्ट ट्रिक ये है गाइस, आपको जब भी फ़ोन को चार्ज लगाना है तो आपको रिसेंट बार में जितने भी एप्लीकेशन होते हैं सबको क्लियर कर कर तब फ़ोन को चार्ज लगाना है। इससे क्या होगा गाइस, आप जब भी मतलब रिसेंट बार से सबको सभी एप्लीकेशन को क्लियर कर देंगे तो ये आपके बैकग्राउंड में रन नहीं करते रहते हैं। आपको रिसेंट बार और ये टास्क बार से सबको क्लियर कर कर तब फ़ोन को चार्जिंग लगाना है। इससे आपका फ़ोन एकदम साइलेंट रहेगा, जैसे कोई भी वर्क नहीं करेगा और आपका फ़ोन जो है फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगा और तेज़ी से आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा। तो ये चार ट्रिक्स मैंने बताए हैं, चारों ट्रिक्स को अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको Realme 7i में स्लो चार्जिंग इशू नहीं आएगी, आपका फ़ोन स्लो चार्ज नहीं करेगा। ये सारे ट्रिक्स मैंने फीडबैक Realme पे फीडबैक भेजा था तो वहाँ से मुझे रिप्लाई में मिला था कि आप ये ट्रिक्स यूज़ करेंगे तो आपका फ़ोन जो है स्लो चार्ज नहीं करेगा। तो गाइस यार यही वीडियो था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को हमारे लाइक ज़रूर करना और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हम चैनल पर डालते रहते हैं। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।